जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं Ajay Kumar Varanasi उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल Nav Shikshan पे स्वागत करता हूँ। बच्चों कोई भी स्कीम जब हम NSP portal पर अप्लाई कर रहे हैं तो काफ़ी स्कीम्स हैं, अभी मैं दिखाऊंगा कौन-कौन सी स्कीम्स हैं। प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक होती है, NMMS होती है और काफ़ी योजनाएं जब हम अप्लाई करते हैं तो उसमें काफ़ी बच्चों को समस्याएं आ रही हैं। तो कुछ बच्चों का तो तुरंत हो जा रहा है, कुछ बच्चों को काफ़ी समस्याएं आ रही हैं। देखिए ऑलरेडी मेरा जो वीडियोज़ इस पर मैंने बनाया हुआ है, क्योंकि मैं बहुत डिटेल में जाऊंगा तो काफ़ी समय लगेगा। आज का जो वीडियो है उस प्रॉब्लम्स को लेकर है। तो जो भी बच्चे OTR नहीं करना जानते हैं या कैसे प्रोसीड करना है एक्चुअल में नहीं जानते हैं, तो आपको क्या करना है कि मेरे चैनल यूट्यूब को, यूट्यूब पर आप Nav Shikshan टाइप कर लीजिएगा और ये जो लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक करना है। तो देखिए क्लिक करते ही आपके सामने होम, वीडियो, शॉर्ट्स, लाइव और प्लेलिस्ट आ जाएगा। ठीक है, तो हमें प्लेलिस्ट को फिर क्लिक करना है। प्लेलिस्ट को क्लिक करने के बाद आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो काफ़ी कंपटीशंस की मैं तैयारी कराता हूँ, आप जानते हैं, तो यहाँ से आप प्लेलिस्ट देख सकते हैं। अब हमें आना है NSP portal की जो प्लेलिस्ट है उस पर आना है। ये देखिए यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि अब पैटर्न बदल गया है कि ये इस पर, तो हम जो लेटेस्ट वीडियोज़ हैं नीचे होता है तो इस पर हम क्लिक करेंगे। जो लेटेस्ट वीडियोज़ हैं, तो ये पहले का मैं बताया हूँ कि कैसे कैसे करना था, प्रॉब्लम आती थी। अब यहाँ से देखिए लेटेस्ट वीडियोस के फेस ऑथेंटिकेशन के बारे में, फिर कैसे OTR प्राप्त करें, मैंने एक्चुअल में करके दिखाया हुआ है। ठीक है, फ्रेश फॉर्म कैसे भरें ये भी एक्चुअल बताया है, रिन्यूअल का फॉर्म कैसे भरें ये पूरा प्रोसेस मैंने लास्ट स्टेप तक करके दिखाया हुआ है। फेस ऑथेंटिकेशन एक्चुअल में आधार जो फेस RD app है उससे कैसे करें यहाँ मैंने बताया हुआ है। तो ये इसको आप देख लीजिए, ठीक है, और जो प्रॉब्लम्स आ रही है उसको मैं आप बताने जा रहा हूँ। जो बच्चों सबसे ख़ास प्रॉब्लम इस समय आ रही है वो अपलोड डॉक्यूमेंट को लेके आ रही है। तो ध्यान रखिएगा, जो भी बच्चे NMMS के लिए रिन्यूअल का फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है, चाहे आप जिस राज्य के हों, कई बच्चे बिहार राजस्थान के पूछते हैं सर हमें भी करना है। बच्चों मैंने कई बार बताया हुआ है कि ये परीक्षा हर एक राज्य कराता है, सबका पैटर्न मैट और सेट के प्रश्न नब्बे नब्बे आते हैं और ये NSP portal पर सबको करना है। तो जो भी आप छात्रवृत्ति ले रहे हैं तो अब आपको NSP portal के ज़रिए ही मिलेगी। पहले मैंने अपने ही वीडियो में एक रिन्यूअल का फॉर्म भर के बताया था, तो उसमें आखिरी में जाकर दो डॉक्यूमेंट अपलोड हुए थे। पहला तो कास्ट सर्टिफिकेट हो रहा था और दूसरा जो है वो आय प्रमाण पत्र यानी कि इनकम सर्टिफिकेट हो रहा था। लेकिन इस समय बच्चों जो अपलोड वाला ऑप्शन है वो हटा लिया गया है। तो आप देख रहे होंगे कि आखिरी में आकर आप जब आप अपलोड डॉक्यूमेंट का करते हैं तो यहाँ पर नहीं ले रहा है और यहाँ पर फाइनल सबमिट का ऑप्शन आपको आ रहा है। ठीक है, तो आपको करना क्या है कि जो भी लगता है, जो आप, आप जब फॉर्म भरें तो जो अपलोड होने लायक है उसको अपलोड कर दीजिएगा। ठीक है, और आप फाइनल सबमिट कर दीजिए, मैंने ये कंफर्म किया है। ठीक है, तो आप फाइनल सबमिट कर सकते हैं। और अन्य समस्याओं के लिए ध्यान रखिए, अभी मैं एक और प्रोसेस बता रहा हूँ।
बच्चों एक और चीज़ है, आप जो भी ब्राउज़र जिससे भी आप फॉर्म भर रहे हैं, और कई बच्चों की जो प्रॉब्लम आती है कि नॉट वैलिड या कुछ भी प्रॉब्लम आती है, तो देखिए कुछ तो है जो मैं अभी आगे बताऊंगा कि आप डाटा कोई ना कोई गलत इंटर कर रहे हैं। अगर NMMS का आप लास्ट ईयर फ्रेश वाला भर रहे हैं तो 2023 आपको भरना है, तो कई तरह की दिक्कतें आ रही हैं, ठीक है। तो उसमें आपको करना क्या है, जो भी ब्राउज़र आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको उसकी हिस्ट्री जो है एक बार को क्लियर कर देनी है। तो अगर आप हिस्ट्री जाएंगे तो यहाँ पर देखिए हिस्ट्री ऐसे करेंगे तो ऑल क्लियर हो जाएगा, तो हिस्ट्री आपकी क्लियर हो जाएगी। तो हिस्ट्री क्लियर होने के बाद फिर एक बार आप स्विच ऑन करके आप वापस से ऑफ करके ऑन करके फिर ट्राई कीजिएगा, तो कुछ प्रॉब्लम इस हद तक भी बच्चों सही हो जा रही है। देखिए काफ़ी बच्चों को इनवैलिड क्रेडेंशियल्स इस तरह का मैसेज आ रहा है, तो आप आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं, ठीक है। कई बच्चों को इस तरह का मैसेज आ रहा है कि मतलब आप कुछ भी आगे प्रोसीड नहीं कर पा रहे हैं, फिर वही मैटर आपका रुक जा रहा है, ठीक है। तो देखिए खासकर जो NMMS के बच्चे हैं उनके लिए मैं यहाँ पर पूरा प्रोसेस, जो अन्य स्कीम है उनके लिए भी ये काम करेगा, तो आपको ध्यान से समझना होगा कि कहाँ आपकी प्रॉब्लम हो रही है। तो ये आपको पता ही है कि आपको बस NSP portal type कर देंगे तो आपके सामने जो साइट आएगी scholarship dot G O V dot in आएगी, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये हमारी NSP की साइट है। सबसे पहला काम, फर्स्ट वर्क, फॉर्म भरने के पहले आपको करना क्या है, क्योंकि देखिए फॉर्म भरेंगे फिर वैसे ही मैसेज आने लगेंगे, फिर आप परेशान हो जाएंगे। तो कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो सबसे पहले बच्चे का आधार, बच्चे का आधार कार्ड, ठीक है, और रिज़ल्ट, तो जो NMMS का आपको रिज़ल्ट मिला है उसको ले लीजिए दोनों को साथ में और मिलाइए, क्या जो नेम की स्पेलिंग है वह सेम है कि नहीं है, ठीक है। सेम है, चलिए कोई बात नहीं। डेट ऑफ बर्थ सेम है कि नहीं है, कुछ भी डाटा इसमें से मिसमैच होगा, सही नहीं होगा तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो ये एकदम ही क्लियर हो गया। तो ये सबसे पहला काम करना है। अगर मिसमैच है, ठीक है, अगर मिसमैच है तो आप मुझे मैसेज कीजिएगा यूट्यूब पर, मेरे व्हाट्सएप पे मत कीजिएगा, क्योंकि व्हाट्सएप पे देखिए मैं किसी बच्चे का देख नहीं पा रहा हूँ, सभी बच्चे जानते हैं भेज रहे होंगे तो मैं देख नहीं पा रहा हूँ। आपको यूट्यूब पर मैसेज कीजिएगा तो फिर मैं आगे का प्रोसेस ज़रूर बताऊंगा। अगर किसी बच्चों को इसकी प्रोसेस प्रॉब्लम आ रही है, आपको एक फॉर्म में प्रोवाइड व्हाट्सएप ग्रुप में तब कर दूंगा। उस फॉर्म को भर के DIOS होते हैं हर एक जनपद में, जिला विद्यालय निरीक्षक, उनको आपको बस दे देना है और वो ईमेल करेंगे मनोविज्ञान शाला को। उससे आपका जो डाटा मिसमैच हो रहा है वो अभी भी सही हो जाएगा, फॉर्म आप भर पाएंगे। तो ये क्लियर हो गया। तो आपको लेकिन यूट्यूब पर मुझे मैसेज करना होगा, ठीक है। और साथ में व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक है, क्योंकि अगर आपको फॉर्म में फॉर्म चाहिए तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का बच्चों लिंक मिल जाएगा, तो आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। अब दूसरा जो है आपको क्या करना है कि इसमें पब्लिक कॉर्नर में एक मिनट, अब आपको देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है। कई बार बच्चे शिकायत करते हैं कि सर हमारे स्कूल का उसमें दर्ज ही नहीं है, ठीक है। तो फॉर्म भरने के पहले आप ये ज़रूर चेक कर लें आपका स्कूल दर्ज है कि नहीं है। तो इसके लिए देखिए चार डॉट दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये देखिए पब्लिक कॉर्नर आ गया, ठीक है। इसको हम छू रहे हैं। इसको छूने के बाद सेकंड ऑप्शन देखिए फाइंड इंस्टीट्यूट ऑन NSP. अगर आपका स्कूल पोर्टल पर है ही नहीं तब आप फॉर्म भर ही नहीं पाएंगे, लाख कोशिश करेंगे। कई बच्चे मैसेज करें सर हमारा दिख ही नहीं रहा स्कूल, तो कैसे आप अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे फाइंड इंस्टीट्यूट ऑन NSP, ठीक है। तो इसके देखिए आपको दो तरीके मिलेंगे कि आप पहले इंस्टीट्यूट स्टेट सेलेक्ट कीजिए, राज्य, फिर डिस्ट्रिक्ट, फिर हजार कई कॉलेज के नाम आपके पूरे ज़िले के आ जाएंगे, ठीक है। तो आप इसको खोजने में दिक्कत होगी। दूसरा क्या है कि आप अपने स्कूल में जहाँ आप कक्षा नौ में पढ़ रहे हैं वहाँ आप जाइए और उनसे पूछिए कि सर हमारे विद्यालय का ये जो कोड, जितने कोड लिखे हैं, ठीक है, स्कूल में जनरली बच्चों यू डायस कोड होता है, यू डायस कोड, ठीक है, वो आप ले लीजिएगा और यहाँ पर आप डाल देंगे तो कैप्चा फिल करेंगे तो आप सर्च में आपका डायरेक्ट स्कूल आ जाएगा, आप देख सकते हैं उसको। चूज your option, तो यहाँ पर ये देखिए चूज your option में डाइस कोड आ गया ना, बस यही आपको भरना है, ठीक है। ये भी कोड हो सकता है जो आईटीआई कॉलेज है उनके लिए, ठीक है। तो हमने मान लीजिए डाइस कोड सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, और यहाँ पर हम वो नंबर को भर देंगे, ठीक है, जो भी आपका नंबर है। फिर आप कैप्चा करके सर्च में डाल देंगे, ठीक है, कैप्चा फिल करेंगे तो ये आ जाएगा। अभी देखिए नीचे का नहीं दिख रहा है, ये जब आप इस मोड में करेंगे डेस्कटॉप मोड में, तब ये आपको आ जाएगा, ठीक है। तो इससे आपको सर्च पहले ही कर लेना है कि आपका दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो मैं बैक चलूँ इस बार। ये चीज़ें आप समझ गए होंगे कि उसमें देखिए, अच्छे एक इंस्टीट्यूट का मैं आपको दिखा दूँ। तो ये बच्चों देखिए एक कंप्यूटर का है स्क्रीनशॉट, क्योंकि अभी जस्ट खोजूँगा तो दिक्कत करेगा। तो एक कॉलेज का है, यहाँ देखिए लिखा हुआ है registered on NSP KYC status approved, तो ये क्लियर हो गया, ठीक है। और दूसरा एक काम और है बच्चों, भले केवाईसी अप्रूव्ड हो, कई बार आप जब क्लास सेलेक्ट करने जाएंगे तो क्लास आपको सेलेक्ट हो ही नहीं पाती, चाहे नाइन टेंथ हो चाहे इलेवन ट्वेल्थ हो, ठीक है। तो पूरा वीडियो देखिए, आपको ध्यान से सुनना होगा, क्योंकि बिना सुने अगर आप मैसेज करेंगे तो मैं उसका उत्तर नहीं देने वाला हूँ, ठीक है। क्योंकि यहीं पे बच्चों एक एक चीज़ आपकी आज प्रॉब्लम हल होने जा रही है। तब आप क्या करेंगे कि अगर केवाईसी शो नहीं कर रहा है और स्कूल का स्टेटस जो है वो अप्रूव्ड दिखा रहा है, तो उस केस में क्या करना है।
उस केस में बच्चों एक चीज़ आप समझिएगा, कई बच्चे बोल रहे हैं कि सर फॉर्म जो हमने सबमिट कर दिया कहाँ जमा करना है, तो जहाँ पढ़ रहे हैं, ये नहीं कि जहाँ क्लास एट पढ़ते थे ये पुराने स्कूल में नहीं करना, जहाँ पढ़ रहे हैं वहीं आपको फॉर्म सबमिट करना है, ठीक है। जब फाइनल सबमिट हो जाता है तो आपके स्कूल में ध्यान रखिएगा कि एक नोडल टीचर इसी के लिए नियुक्त हैं स्कॉलरशिप स्कीम के लिए, ठीक है। तो उनसे आपको जाकर कहना है कि सर मैं फॉर्म भर रहा हूँ और क्लास शो नहीं हो रहा है, ठीक है। तो उनको कहिएगा कि सर आप इंस्टीट्यूट कॉर्नर में जाएंगे, देखिए यहाँ पर जैसे ही इंस्टीट्यूट है ना, इंस्टीट्यूट है तो वैसे ही यहाँ से भी जा सकते हैं, और ऊपर जो चार लाइनें दिख रही हैं तो आपके सर को यहाँ से इंस्टीट्यूट कॉर्नर में जाना है, ठीक है। इंस्टीट्यूट कॉर्नर में जाने के बाद, ठीक है, और लॉगिन कर जाएंगे। लॉगिन करने के बाद वहाँ पर उनको क्लास अपडेट का ऑप्शन आएगा, क्लास अपडेट का ऑप्शन आएगा। जब वो क्लास अपडेट कर देंगे तब आपके फॉर्म में क्लास शो होने रहेगा और आप फॉर्म भर पाएंगे। तो ये जनरली प्रॉब्लम है, इन प्रॉब्लम्स की वजह से ही अलग-अलग तरह के मैसेज आ रहे हैं और बच्चे जो हैं फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं। अब देखिए फॉर्म आपको भरना कैसे है, इसको आप ध्यान दीजिए फिर से। और जो फ्रेश फॉर्म भर रहे हैं बच्चों, आप एन एम, चाहे आप कई राजस्थान के बच्चे, बिहार के बच्चे मैसेज किए कि सर राजस्थान का क्या होगा, बिहार का क्या होगा, ये सबके लिए है। तो बच्चों ये पूरे देश का एग्ज़ाम है, nmms exam. कई बार मैं बता भी चुका हूँ, कई बार बच्चे क्वेश्चन को भी लेके सोचते हैं, तो पूरे देश का एग्ज़ाम है और सभी बच्चों को इसी प्रकार से छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई करना है। और आपको ईयर जो सेलेक्ट करना है 2023 सेलेक्ट करने पर ले रहा है nmms का, ठीक है। अब देखिए आपको स्टूडेंट पे क्लिक कर देना है और ये कई बार मैंने बताया हुआ है कि किस तरह से करना है, OTR app का बताया हुआ, तो वही आप जो मैंने प्लेलिस्ट दिखाई उससे पूरी जानकारी ले लीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप है, तो यहाँ पर हम लॉगिन पे करते हैं, ठीक है। तो लॉगिन पर हम जा रहे हैं। ये तरीका मैंने देखिए कई बार बताया हुआ है, क्योंकि फिर मैं रिपीट उन चीज़ों को करूँगा तो काफ़ी समय लगेगा। और आज का जो वीडियो है मेनली वो प्रॉब्लम्स को लेकर है, ठीक है, ताकि जो गलतियां आप कर रहे हैं बार बार वो आपसे ना हो। तो यहाँ पर मैं एक OTR है उसको भर के प्रोसीड कर रहा हूँ। देखिए मैंने OTR और पासवर्ड डाल के मैं लॉगिन कर लिया हूँ, ठीक है। तो हम ओके करके आगे प्रोसीड करेंगे और यहाँ पर देखिए प्रोसीड का ऑप्शन आ रहा है, कई बार मैंने बताया हुआ है, ठीक है। तो जब हम प्रोसीड करते हैं तो फॉर्म भरने का आता है, ठीक है, स्टेटस भी आपका दिखाएगा। और कई बच्चे कह रहे थे कि सर गलत हो गया, क्या करें। तो देखिए बच्चों जी, जो फ्रे ये याद रखिएगा, रिन्यूअल के लिए नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि फिर आप परेशान हो जाएंगे, गलत हो गया तब आप क्या करेंगे, विड्रॉ एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो जब हम विड्रॉ एप्लीकेशन का ऑप्शन कर रहे हैं तो यहाँ पर नाम, यहाँ कारण पूछता है कि क्या कारण है, किस लिए आप करना चाहते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप विड्रॉ का ऑप्शन आता है। ठीक है, द फिर dates application is not proceed for payment, कई सारी चीज़ें फिर आ जाती हैं, तो ऐसी नौबत ही नहीं आए कि आपको विड्रॉ करना पड़े। ठीक है, तो यहाँ पर विड्रॉ ना करके हम फिल एप्लीकेशन पे आते हैं, तो ये फिल एप्लीकेशन का फिर से ये खुल जाएगा। ठीक है, और आपको नाम, पता, कैटेगरी, अपनी इनकम वगैरह भरते हुए, ठीक है, और यहाँ पर मैरिटल स्टेटस में आप अनमेरिड अपने आप को दिखाएंगे क्योंकि आप अनमेरिड हैं। ठीक है, फिर पता वगैरह पूरा लिखेंगे। और कई बच्चे देखिए हाउस ना स्ट्रीट में आप जीरो जीरो नहीं डालेंगे, कोई ना कोई संख्या रहे, अगर आप गांव में रहते हैं तब भी आपको करना है। सेव है, नेक्स्ट पे बढ़ना है। तो ये सब चीज़ें आप देखिए जर्नल इन्फॉर्मेशन सेव्ड सक्सेसफुली आ जाएगा, ओके आ जाएगा। बाकी यूडाइस कोड विद्यालय के डालेंगे, पूरी डिटेल आ जाएगी, रोल नंबर वगैरह करना है, सेक्शन वगैरह करना है। ठीक है, और हॉस्टलर हैं कि नहीं है, फिर सेव है नेक्स्ट। फिर नीचे की तरफ देखिए कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम डिटेल में आ रहा हूँ डायरेक्ट में। ठीक है, प्रीवियस ईयर एकेडमिक डिटेल में आप सन जरूर सही से सेलेक्ट कीजिएगा, इसमें ही बच्चे गलत कर रहे हैं, 2024 सेलेक्ट कर रहे हैं, 23 सेलेक्ट कर रहे हैं, उसको आपको देख के करना है। अब ये देखिए आपके सामने स्कीम्स हैं जो कि हमें सेलेक्ट करनी होती है। ठीक है, तो जो डीएलएड कर रहे हैं उनके लिए है, nmms के लिए है, स्टेट कॉम्पिटिटिव एग्जाम स्कॉलरशिप है मणिपुर वगैरह के लिए है, और स्टेट टैलेंट सर्च एग्जाम है एस टी एस सी है, मैथ्स के लिए for S T student from class eight of Meghalaya के लिए और पी एम यशस्वी के लिए है। ठीक है, तो पी एम यशस्वी का इस बार एग्ज़ाम नहीं होने जा रहा है, इसका भी फॉर्म ऑनलाइन भरा जा रहा है और छात्रवृत्ति जो है आपके परसेंटेज के बिहाफ पर मिलेगी। तो इस तरह से बच्चों पूरी फॉर्म आपको आगे बढ़ के प्रोसीड करना है। बाकी जो डिटेल वीडियोज़ है सबमिट तक मैंने जो NSP portal की मेरी प्लेलिस्ट पे है उस पर बताया हुआ है। ठीक है, आज की जो वीडियो थी वो केवल प्रॉब्लम्स को लेके थी। Thank you, thank you very much.